बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं Indian Polity की इस वीडियो श्रृंखला में। आज साथियों हम Indian Polity से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे, जो कि साथियों आपका भारतीय परिषद अधिनियम 1919 के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी होगी, जो साथियों आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। अब साथियों आपके सिलेबस में अगर Indian Polity है तो आज की ये क्लास और इससे पहले Indian Polity से संबंधित हमने जितने भी वीडियो बनाए हैं वो सभी आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। इसके रिवीजन के लिए साथियों आपको हमारी पीडीएफ जो हमारे Telegram Channel पर और WhatsApp Group पर आपको मिल जाएगी, तो वहां से डाउनलोड करके रिवीजन जरूर करते रहिए। बाकी साथियों आज की क्लास में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और बाकी साथियों आप यहाँ पर जितनी भी पुस्तक देख रहे हो बैक साइड में, इनमें से किसी भी पुस्तक के बारे में जानकारी अगर चाहिए तो आप हमारे प्लेलिस्ट के वीडियो जो बुक रिव्यू से संबंधित है उनको देख सकते हो। बाकी साथियों आज हम जो जानकारी Indian Polity की लेंगे तो polity के कौन-कौन से बेस्ट सब्जेक्ट, जो आपके polity में कौन सी बेस्ट बुक है, वर्तमान समय में मार्केट की सबसे भरोसेमंद जितनी भी गाइड है साथियों उन सब के बारे में हमने क्या है रिव्यू किया है अपने ही चैनल पर। तो वहां पर आप साथियों Indian Polity बुक रिव्यू 2022 के नाम से प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो साथियों आशा करता हूं आज का ये वीडियो आप अच्छे से देखेंगे, नोट्स जो हम पीडीएफ रूप में देंगे वो डाउनलोड करेंगे और दूसरे जो भाई बहन एग्जाम की तैयारी करने वाले हैं उन तक भी आप शेयर जरूर करेंगे। तो चलिए साथियों सबसे पहले आज का जो ये वीडियो है हम प्रारंभ करते हैं भारतीय संविधान की एक बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला के अंतर्गत, जो कि साथियों आज का हमारा जो क्लास रहने वाला है वो है भारतीय राजव्यवस्था यानी Indian Polity से संबंधित। तो Indian Polity से संबंधित साथियों जितने भी एग्जाम होते हैं उनमें आपका आज जो हम टॉपिक कवर करवाएंगे वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो शुरू करते हैं साथियों, भारतीय परिषद अधिनियम 1919। इससे पहले साथियों 1919 से पहले जितने भी अधिनियम आए थे उन सब से संबंधित मैंने आपको जानकारी दी है। तो इसे मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो ये साथियों काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है, क्योंकि हो सकता है कहीं-कहीं आपको भारतीय परिषद अधिनियम 1919 न देख करके आपसे पूछा जाए कि मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट कब आई थी, तो ये साथियों आपको इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जाए तो गलत नहीं होना चाहिए। सबसे पहले साथियों देख लेते हैं कि इस अधिनियम को मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है, जो 1919 का भारत भारतीय परिषद अधिनियम या भारत शासन अधिनियम है, इसको हम मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट के नाम से जानते हैं। ब्रिटिश भारत में उत्तरदायी जो सरकार है उसकी स्थापना करने के लिए ब्रिटिश सरकार की घोषणा को कार्य रूप देने का कार्य सौंपा गया था। किसको? इस अधिनियम को। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे भारत शासन अधिनियम 1919 में इनकी सिफारिशों को एक कानूनी रूप प्रदान किया गया और इस अधिनियम को वर्ष 1921 में लागू किया गया। अब साथियों आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारतीय परिषद अधिनियम या भारत शासन अधिनियम कब आया था? 1919 में। लागू कब हुआ था साथियों? तो ये दो साल बाद यानी 1921 में लागू हुआ था। तो ये साथियों इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी है। अब साथियों यहाँ पर हम देख लेते हैं संविधान की मांग सबसे पहले कब हुई थी? अठारह के अंदर क्या हुआ साथियों, तिलक ने स्वराज्य विधेयक में हमें दिखाई देती है। ये जो तिलक का स्वराज्य विधेयक था उसमें हमें पहली बार ऐसा लगा कि संविधान की मांग की गई है, जो कि कब साथियों? अठारह में। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे भारत शासन अधिनियम 1919 के लागू होने के बाद वर्ष 1922 में महात्मा गांधी ने पहली बार कहा था कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार ही होना चाहिए और होगा। तो साथियों ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। आशा करता हूँ साथियों ये जानकारी आपको अच्छी लग रही होगी। तो यहाँ पर साथियों सबसे पहले हम देख लेते हैं संविधान सभा की मांग। तो संविधान सभा की मांग साथियों यहाँ पर आप देखेंगे तो इसमें 1940 का अगस्त प्रस्ताव बहुत ही महत्वपूर्ण है और 1942 का जो है क्रिप्स मिशन ये भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि साथियों इस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इस प्रकार के टॉपिक से। तो आगे बढ़ते हैं साथियों, अप्रैल 1923 में क्या होता है, तेज बहादुर सप्रू के अध्यक्षता में साथियों हुए एक राष्ट्रीय सम्मेलन में कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया का रूप तैयार किया गया। तो ये भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है साथियों। कब की बात है ये? 1923 की। उसके बाद में साथियों हम यहाँ पर देखते हैं कि इस अधिनियम से एक लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किया गया। यानी साथियों जो आप यूपीएससी की तैयारी करते हो वो लोक सेवा आयोग जो बनाया गया है, यूपीएससी का संघ लोक सेवा आयोग या फिर लोक सेवा आयोग, इनकी स्थापना कब हुई, कैसे हुई और इससे संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको मिल रही है Indian Polity की इस वीडियो श्रृंखला में। तो साथियों आप रिवीजन करने के लिए हमारी पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिए। अतः वर्ष 1926 में क्या होता है साथियों, एक केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया जाता है। अब साथियों, केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन 1926 में किस विधेयक के द्वारा या फिर किस अधिनियम के द्वारा किया गया था? अगर इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपके गलत नहीं होना चाहिए। जो कि साथियों आप यहाँ पर देखेंगे अखिल भारतीय सेवाएं जो है उससे संबंधित ये लोक सेवा आयोग था, जिसमें साथियों आप यहाँ पर देख सकते हो पूरी जानकारी आपको दी गई है। और उसके बाद साथियों हम देखते हैं कि इस अधिनियम के द्वारा निर्वाचक मंडल का विस्तार किया गया। अब साथियों निर्वाचक मंडल का विस्तार किस अधिनियम के द्वारा किया गया, अगर इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। तथा उसके बाद क्या हुआ साथियों, सिखों और ईसाइयों और आंग्ल भारतीयों और यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचक मंडल का प्रावधान किया गया। यानी साथियों यहाँ पर क्या है, जो निर्वाचक मंडल है उसका भी अलग अलग प्रकार से इस प्रकार से प्रावधान किया गया। तो ये साथियों काफी महत्वपूर्ण है। अब साथियों आगे हम जब चलते हैं तो ये है आपका केंद्रीय सरकार के बारे में। केंद्रीय स्तर पर कार्यपालिका तथा व्यवस्थापिका में बहुत सारे जो है बदलाव किए गए, ये साथियों इससे संबंधित है। अब देख लेते हैं सबसे पहले कि कार्यपालिका में क्या-क्या बदलाव किए गए। तो यहाँ पर सबसे पहले साथियों मुख्य कार्यपालिका के जो अधिकारी थे गवर्नर जनरल है वो हुआ करता था। उसके बाद में सभी विषयों को केंद्रीय एवं प्रांतीय दो भागों में बांटा गया था। अब साथियों केंद्रीय और प्रांतीय दो भागों में बांटे गए थे विषय। अब साथियों अलग अलग विषय, जैसे कोई संघ सूची का विषय है, कोई राज्य सूची का विषय है, तो इस प्रकार से साथियों कोई समवर्ती सूची का विषय है। इस प्रकार से आज वर्तमान समय में जो संविधान में किसी भी प्रकार का अगर आपको जानकारी है तो आप जरूर लिखिए कि संघ सूची में कितने विषय है, राज्य सूची में कितने विषय है और समवर्ती सूची में कितने विषय है। अब साथियों उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर गवर्नर जनरल की जो कार्यकारिणी के जो सदस्य थे आठ, उनमें से तीन भारतीयों की नियुक्ति किए गए, यानी तीन भारतीयों को नियुक्त किया गया उन आठ में से, जिन्हें विधि, शिक्षा और उद्योग, श्रम, स्वास्थ्य जैसे विभाग सौंपे गए। और प्रांत के जो अलग-अलग प्रांतें थी साथियों उनसे संबंधित है कि प्रांत के आरक्षित विषय में हस्तक्षेप का गवर्नर जनरल को पूर्ण अधिकार था। यानी साथियों जैसे मान लो हम देखते हैं ये जो राज्य सूची का विषय होता है, समवर्ती सूची का विषय होता है, इन पर कानून कौन बनाता है या कौन हस्तक्षेप कर सकता है, तो वो जानकारी भी साथियों आपको समय समय पर मिलती रहेगी। लेकिन यहाँ पर यही जानकारी है आपके लिए कि गवर्नर जनरल को इतनी शक्ति दी गई थी कि वह इसमें हस्तक्षेप कर सकता है। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे गवर्नर जनरल को मांगे जो भी होगी उन पर कटौती का अधिकार प्राप्त था। साथ ही वह केंद्रीय व्यवस्थापिका द्वारा अस्वीकृत प्रस्तावों को पारित कर अध्यादेश भी जारी कर सकता है। अब साथियों, वर्तमान समय में आपने देखा कि राष्ट्रपति भी अध्यादेश जारी कर सकते हैं, कौन से अनुच्छेद के तहत करते हैं वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए साथियों। लेकिन इससे पहले अध्यादेश जारी करने की प्रक्रिया यहीं से शुरू हो गई थी। तो ये साथियों काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए। व्यवस्थापिका में क्या बदलाव हुआ है साथियों वो भी देख लेते हैं, क्योंकि इससे पहले हमने देखा था कार्यपालिका में बदलाव। तो केंद्रीय व्यवस्थापिका को द्विसदनीय संस्था बना दिया गया। केंद्रीय विधानसभा और राज्य परिषद, जैसा कि साथियों वर्तमान समय में लोकसभा और राज्यसभा है, उस प्रकार से यहाँ पर आपको इनके बीज या फिर बीजारोपण दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे केंद्रीय विधानसभा निम्न सदन और राज्य विधान परिषद जो थी, राज्य परिषद उसको उच्च सदन कहा जाता था। अब साथियों आप कमेंट करके बताइए कि लोकसभा और राज्यसभा में से उच्च सदन कौन सा है और निम्न सदन कौन सा है, नंबर एक बात। दूसरी बात आपको कमेंट करके ये बतानी है कि लोकसभा में वर्तमान समय में कितने सदस्य हैं और राज्यसभा में कितने हैं और मनोनीत कितने होते हैं साथियों, ये पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो श्रृंखला में मिलती रहेगी, तो लगातार बने रहिए साथियों। उस समय के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं जो कि भारतीय परिषद अधिनियम 1919 के अंतर्गत है। तो यहाँ पर केंद्रीय व्यवस्थापिका में जो केंद्रीय विधान परिषद थी उसमें सिर्फ और सिर्फ 145 सदस्य थे और राज्य परिषद में 60 सदस्य थे। अब इनमें से देखते हैं केंद्रीय विधान परिषद में जो इतने सदस्य थे उनमें से मात्र 104 निर्वाचित होते थे और 41 मनोनीत होते थे। और इनमें से भी अलग अलग बांटे गए हैं, जैसे बावन सामान्य सदस्य, 30 मुस्लिम सदस्य, दो सिख सदस्य और अन्य जितने भी बच गए जो विशेष सदस्य वो 20 थे। उसके बाद में राज्य परिषद के जो सदस्य है साथियों 60 है इनकी संख्या, और 34 निर्वाचित होते थे और 26 मनोनीत होते थे। और सामान्य के लिए 20 थे और मुस्लिम सदस्य 10, यूरोपीय जो थे उनमें से 3 थे और सिख सदस्य एक था। तो ये साथियों इससे संबंधित जानकारी है। व्यवस्थापिका में बदलाव से संबंधित और कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए महत्वपूर्ण है वो भी जानकारी ले लेते हैं साथियों। राज्य परिषद का कार्यकाल पाँच वर्ष था तथा केवल पुरुष ही इसके सदस्य बन सकते थे, जबकि साथियों केंद्रीय विधानसभा का कार्यकाल तीन वर्ष निर्धारित किया गया और जिसे गवर्नर जनरल की सहमति पर बढ़ाया भी जा सकता है या जा सकता था। अब साथियों कमेंट करके आप बताइए कि लोकसभा और राज्यसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है।
उसके बाद में साथियों यहाँ पर आप देखेंगे सदस्य प्रश्न पूछ सकते थे, अनुपूरक मांग तथा स्थगन प्रस्तावों को ला सकते थे, बजट को अस्वीकार कर सकते थे, इतनी शक्ति दे दी गई थी। फिर भी साथियों बजट का 75% यानी 75% हिस्सा सदस्यों की सहमति के बिना ही पारित किया जा सकता था। अब साथियों आपको मैं बताना चाहता हूं बजट से संबंधित कि वर्तमान समय में राज्यसभा को अधिक शक्ति है या लोकसभा को अधिक शक्ति है, वो जानकारी आप कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी साथियों इसके बारे में विस्तार से हम आगे चर्चा करेंगे। कुछ भारतीय सदस्यों को सरकार की स्थायी समितियां, जो भी स्थायी समितियां बनाई गई थी उसमें से जैसे सार्वजनिक लेखा समिति है या वित्त समिति है आदि में भी नियुक्ति की गई थी या फिर नियुक्त करने का प्रावधान किया गया था। तो ये साथियों इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। साथियों प्रांतीय सरकार के बारे में कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी हम ले लेते हैं। तो साथियों द्वैध शासन प्रणाली की शुरुआत कब हुई थी और इसका क्या प्रभाव रहा वो भी हम जानकारी लेंगे साथियों। लेकिन अभी फिलहाल हम यहाँ पर देखते हैं कि द्वैध शासन प्रणाली की शुरुआत हुई। उसके बाद में साथियों आप देखेंगे केंद्रीय सरकार की तरह प्रांतीय स्तर पर भी कार्यपालिका और व्यवस्थापिका में बदलाव किए गए। ये साथियों आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले साथियों कार्यपालिका में क्या बदलाव किए गए उनको देखते हैं। वर्ष 1909 के अधिनियम की सबसे बड़ी विशेषताएं क्या-क्या थी जो आपको पता होनी चाहिए एग्जाम की दृष्टि से, उनमें देखते हैं। सबसे पहले साथियों प्रांतों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना के लिए द्वैध शासन की शुरुआत की गई। उसके बाद में साथियों इस व्यवस्था को मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड ने अपनाकर प्रांतीय सरकारों को पूर्ण स्थान दिया। ये साथियों काफी महत्वपूर्ण है। उसके बाद में साथियों इस आधार पर प्रांतीय कार्यकारिणी परिषद को दो भागों में बांट दिया गया है और पहले भाग में साथियों गवर्नर और उसकी कार्यकारिणी के सदस्य थे और दूसरे भाग में गवर्नर और मंत्रीगण थे। उसके बाद में साथियों यहाँ पर प्रांतीय जो विषय थे उनको दो भागों में बांट दिया गया। दो कौन कौन से भाग थे साथियों, एक तो आरक्षित विषय थे और एक हस्तांतरित विषय थे, जैसा कि साथियों आपने इससे पहले भी देखा है। अब साथियों इसका पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन कर लीजिए। आरक्षित विषयों में देखते हैं सबसे पहले ऊपर ऊपर क्या है साथियों, आरक्षित विषय। तो आरक्षित विषय में सभी महत्वपूर्ण विषय इसमें शामिल थे। इनमें से महत्वपूर्ण कौन थे?
महत्वपूर्ण थे, लेकिन एग्जाम की दृष्टि से जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है उनको हमने शामिल किया है। एक तो कानून एवं व्यवस्था बनाए रखना, वित्त और भू राजस्व से संबंधित उद्योग, कृषि इत्यादि महत्वपूर्ण थे, जिनका शासन गवर्नर अपनी कार्यकारी परिषद के परामर्श से या उसके सलाह मशवरा से ही करता था। परिणाम स्वरूप साथियों, गवर्नर कार्यकारी जो परिषद है उसके सदस्य व्यवस्थापिका के उत्तरदायी नहीं थे। उसके बाद में साथियों कुछ विषय ऐसे देखते हैं जो हस्तांतरित विषय थे। तो हस्तांतरित विषयों में महत्वपूर्ण विषय नहीं थे। क्यों नहीं थे वो जानकारी हम लेते हैं। यानी गैर महत्वपूर्ण बोला जाए तो कचरा उस समय मान सकते थे, लेकिन इनका भी अपना अलग महत्व था। विषय कौन थे? जैसे स्थानीय स्वशासन है, स्वच्छता है, स्वास्थ्य है इत्यादि। अब साथियों उस समय अंग्रेजों का शासन चल रहा था तो वो शिक्षा, स्वास्थ्य और जो स्वच्छता है इससे संबंधित ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे। गवर्नर जो था भारतीय मंत्रियों के परामर्श से ही ये इनका संचालन करता था। मंत्री व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी थे। उसके बाद में साथियों प्रांतों में क्या है, संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर गवर्नर जो होता था वो प्रांत के प्रशासन एवं हस्तांतरित विषयों का दायित्व अपने ऊपर ले लेता था। जैसे साथियों वर्तमान समय में अगर कहीं भी राष्ट्रपति शासन लग जाता है तो वहां पर क्या है, वहां की जो भी शक्तियां थी स्टेट के पास या केंद्र शासित प्रदेश के पास, वो सारी की सारी राष्ट्रपति शासन लगने के बाद कहाँ चली जाती है, केंद्र के अधीन चली जाती है। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले है भारत सचिव तथा गवर्नर जनरल जरूरी होने पर आरक्षित विषयों में हस्तक्षेप कर सकते थे, किंतु हस्तांतरित विषयों में उन्हें हस्तक्षेप करने की शक्ति प्राप्त नहीं थी। जो साथियों आप यहाँ पर देखेंगे ये काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए। तो भारतीय परिषद अधिनियम 1919 से संबंधित आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। व्यवस्थापिका में फिर से जो बदलाव है उनमें से कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं। तो सबसे पहले साथियों प्रांतीय स्तर पर व्यवस्थापिका में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन किए गए थे और प्रांतीय व्यवस्था में सदस्य संख्या में वृद्धि कर दी गई। इनमें से साथियों सत्तर प्रतिशत सदस्य है वो निर्वाचित होते थे और बाकी क्या होते थे साथियों, मनोनीत होते थे। अब उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे मताधिकार में वृद्धि के साथ साथ सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति का और अधिक विस्तार किया गया। महिलाओं को भी वोट देने का अधिकार दिया गया। अब साथियों वर्तमान समय में महिलाओं को वोट देने का अधिकार, जैसे मान लो कुछ ऐसे राष्ट्र है, अब अमेरिका मानते हैं हम सबसे पुराना लोकतंत्र है और सबसे पहले संविधान अमेरिका का बना, लेकिन साथियों वहाँ पर महिलाओं को अधिकार वोट देने का बहुत बाद में मिला था। उससे पहले हमारे भारत में इस तरह के प्रावधान हो चुके थे। तो महिलाओं को वोट देने के बाद साथियों यहाँ पर आप देखेंगे व्यवस्थापिका के सदस्य बजट को अस्वीकार कर सकते थे, और लेकिन उसमें क्या होता था साथियों, गवर्नर जनरल होने पर सदस्यों की अनुमति के बिना ही उसे पास कर सकता था। अब साथियों गवर्नर जनरल क्या कर सकता था, उनके अस्वीकार करने के बाद भी उसे पास कर सकता था। उसके बाद में साथियों अब यहाँ पर आप देखेंगे प्रांतीय व्यवस्थापिका सभाएं किसी भी प्रस्ताव को प्रस्तुत कर सकती थी, किंतु उसे पारित होने के लिए गवर्नर की अनुमति अनिवार्य थी। अब साथियों प्रस्तुत तो कुछ भी करो, लेकिन उसकी जो अंतिम प्रस्तुति या फिर उसको लागू करने, नियम बनाने के लिए उस गवर्नर की वहाँ पर अनुपस्थिति में क्या होता था साथियों, उसका जो भी चार्ज रखता था वो उसकी अनुमति देता था। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे गवर्नर को प्रस्तावों को, जो गवर्नर प्रस्ताव है उसको अगर अस्वीकार करने तथा अध्यादेश जारी करने का अधिकार किसको था, सिर्फ और सिर्फ गवर्नर को था। जैसा कि वर्तमान समय में अगर कोई अध्यादेश इस प्रकार का है जिसे देश की एकता और अखंडता में क्षति हो सकती है या खतरा पैदा हो सकता है, तो राष्ट्रपति उस अध्यादेश को या फिर जो भी आता है उस विधेयक को अपने पास में रख सकता है या फिर वापस लौटा सकता है। तो उस प्रकार का अधिकार उस समय भी गवर्नर के पास था और वर्तमान समय में राष्ट्र पास, राष्ट्रपति के पास है इस तरह के अधिकार, ताकि राष्ट्र में किसी भी प्रकार की अशांति ना बने या ना फैले। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे प्रांतीय परिषदों को अब विधान परिषद की संज्ञा दी गई। विधान परिषद की संज्ञा सबसे पहले कब दी गई, किस अधिनियम के द्वारा दी गई, तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। चलिए साथियों, कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन साइमन आयोग से संबंधित पूछ लिया जाता है, तो आज हम साइमन आयोग से संबंधित भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं। इस आयोग की नियुक्ति का प्रावधान 1919 के अधिनियम में ही प्रावधान किया गया था। ब्रिटिश सरकार ने नए संविधान में भारत की स्थिति का पता लगाने के लिए वर्ष 1927 में सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में एक सात सदस्यीय आयोग का गठन किया गया, जिसे हम क्या है, साइमन आयोग या साइमन कमीशन के नाम से जानते हैं। साइमन आयोग आयोग के सभी सदस्य कौन थे साथियों? अंग्रेज थे, गोरे लोग थे। तब साथियों उनका तो विरोध होना था और ऐसा ही हुआ। इसी कारण इस आयोग के सभी भारतीय जितने भी थे उन्होंने उसका विरोध किया। इस आयोग ने सरकार को अपनी रिपोर्ट वर्ष 1930 में सौंपी, जिसे कुछ प्रमुख सिफारिशें की गई थी। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त कर स्वायत्तता सौंपने की सिफारिश की गई थी। राज्य में साथियों क्या है, जितने भी राज्य थे भारत सरकार में, उस समय ब्रिटिश सरकार थी, लेकिन भारत के जितने भी राज्य थे सरकार का विस्तार किया जाए और ब्रिटिश भारत में संघ की स्थापना की जाए, सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था को जारी रखा जाए, केंद्र में प्रतिनिधि सरकार की स्थापना को क्या है साथियों यहाँ पर अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया था। ये साथियों आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है और ये आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी प्ले लिस्ट से डाउनलोड करें और Telegram Channel को ज्वाइन करें, WhatsApp Group को भी ज्वाइन करें। यहाँ पर नेहरू रिपोर्ट के बारे में जानकारी लेते हैं साथियों। नेहरू समिति की रिपोर्ट, ये घटना है साथियों 1928 की। अब साथियों 1928 के बारे में कुछ तत्कालीन भारतीय सचिव बर्केन हेड द्वारा भारतीय नेताओं को एक सर्वमान्य संविधान बनाने की चुनौती पेश की। इसी चुनौती के बाद में क्या हो, हो जाता है साथियों, यहाँ पर इसकी चुनौती पेश किए जाने के तुरंत बाद कांग्रेस ने क्या किया, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में, जो मोतीलाल नेहरू थे इनके अध्यक्षता में क्या किया है साथियों, यहाँ पर नेहरू कमेटी के नाम से जाना जाता है, इस समिति का गठन किया। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे इस समिति के अन्य सदस्य सुभाष चंद्र बोस भी इसमें शामिल थे और तेज बहादुर सप्रू जो कि इसमें शामिल थे। 10 अगस्त 1928 को प्रस्तुत की गई समिति की रिपोर्ट को नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है या फिर जाना जाता था। तो उसके बाद में साथियों यहाँ पर है, ये भारतवासियों द्वारा अपने देश के लिए सर्वांगपूर्ण संविधान बनाए जाने का प्रथम प्रयास था। उसके बाद में साथियों कांग्रेस कार्यकारिणी की घोषणा 1934, ये भी साथियों काफ़ी महत्वपूर्ण है। सबसे पहले साथियों हम यहाँ पर जानकारी लेते हैं, लंदन में तीसरे गोलमेज सम्मेलन के बाद जारी किए गए श्वेत पत्र में भारत में संवैधानिक सुधारों के लिए ब्रिटिश सरकार ने प्रस्तावों की रूपरेखा दी गई थी। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कि इसके आधार पर कांग्रेस कार्यकारिणी ने जून उन्नीस सौ उनतालीस में घोषणा की कि श्वेत पत्र का एकमात्र विकल्प यह है कि वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचन संविधान सभा द्वारा एक संविधान तैयार किया जाए। जो भी निर्वाचित संविधान सभा है उसी के द्वारा साथियों यहाँ पर क्या है, एक संविधान सभा के द्वारा संविधान तैयार किया जाए। ये पहला मौका था जब संविधान सभा के लिए साथियों औपचारिक रूप से एक निश्चित मांग सबके सामने पेश की गई। तो ये साथियों आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आशा करता हूँ साथियों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर कीजिए और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों अगर आपको अच्छा लगता है हमारा स्टडी मटेरियल तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो। उसके बाद में साथियों आप इनकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिए रिवीजन के लिए और अपने दूसरे भाई बहनों तक इस पीडीएफ को ज़रूर शेयर कर दीजिए। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक आप अच्छे से रिवीजन करें और पढ़ें और मिलते हैं साथियों नए उम्मीद और नए जोश के साथ अगले वीडियो में फिर से। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।